चल्दा सीगो चल्द आँ पर हाँ बहुत से व्यक्ति ये कहते हैं कि वो विष्णू का अफ्तार है तो सोच लो समझ लो तो और तोल कर उत्तर दो करना चाहोगे मेरा ये कार है आपने मुझे मुझे मुक्त किया है महाराज आपका रिण है मुझे पर वो बालक विष्णू का अफ्तार हो या स्वैम विष्णू मेरे लिए आपका रिर्ण चुकाने की इक्षा से अधिक और कुछ नहीं मैं इसी क्षण को कुल जाऊँगा और उस बालक को उठा कर आपके सम्मुख लाऊँगा और आपके सम्मुख लाकर उसका वत करूँगा आप निश्चिन थोकर महल जाईए माराज सेश्कार्य आपका ये सेवक करेगा विश्णूब मैंने कही थे नहीं असोधा जिब बहुत सिग्र चलने लगेगो देखो अच्छिन थे नहीं असोधा लाँ अच्छिन थे नहीं असोधा ये जब बहुत सिग्व लाँ अच्छिन थे नहीं थे नहीं असोधा। तनिक और एक बार निकट आओ तो सही जहां तक मेरी पहुच है बस किसी तरह वहां तक पहुच जाओ ना लल्ला इस सीमा के बहार ना जाना है मैया सही कह रही है पुत्र तनिक बड़ा हो जा फिर जाना बहार जानो ना फुड़ी प्रतिक्षा करनी पड़ेगी खोड़ी ना भौत प्रतिक्षा करनी है अभी हाँ नहीं तो प्रतिक्षा तो मुझे करनी पड़ रही है पर कब तक कभी ना कभी तो मेरे पहुच तक आओ गयी उचित अफसर के ताक में अबसे प्रतिक्षा मेरी आँखों में बसेगी नंद लाला दिन हो या रात आज से मेरी आँखे सदैव तुम्हारे द्वार की ओर ताकती ही रहेंगी महाराश कहां चले गए थे आप और ये सब ये सब कैसे हुआ आप ठीक तो है ना बहुत पीड़ा हो रही है क्या इस से आनंद दायक तो और कुछ भी नहीं अस्ती सोन में आप शवास्टुन नहीं आप दो सब कराशुन सौनी आप शवास्टुन आप शवाश्टुन आप सौस टो तो एणुन वुरी परास्वास्टुन और अब वो स्वस्थ नहीं रहेगा क्योंकि विनाश गोकुल की ओर अग्रसर है तेरे जनम दिन के दिवास के दिन सारी गोप्या कित्ता सजधाच के आई है देख रहा है तेरे जनम दिन के स्नान की तयारी यहां चल रही है और तू है कि बाहर देख रहा है मुझे स्नान कराने के लिए इतना सारा प्रबंद आप तो प्रसंद हो ना लल्ला का पहला जनम दिन है फिर वे उत्सब छोटोई रखो है मैंने चले उत्सब समाप्त हो जावेगो जानकी शीद्र चल चल बैसे परसाना जाने की का आवा सकता थी मावा तो गूकुल में भी मिल जातो मिठाईयों के लिए इस सबसे उत्तर मावा चाहिएता उन्हें वे तुने सही कहा उत्सब का आनन तो पक्त क्या होगाओ कच्छुना मैं तो बस यही कह रही थी कि उत्सब का आनन तो पकवानों से ही आतो है जन्म दिवस का उत्सब नहीं मरन दिन का मातम मनाया जाएगा आज पूरे गूकुल में लला उत्सब तो भीतर है तु बार बार बाहर क्या देख रहो है कानहा तयार हो जा आज ये सारी गोपिया मिलकर तुम्हें सनान करवाएंगी हुँ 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 पिया गाए गौली गाए मंगल है दिन, मंगल बेला, तंचा मित से लला नहाई, बारनत खट है वो फुल का प्यारा, अपनी मैया का है ये दुलारा जियो जिग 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 जियो नंगलारा जियो जुग जुग जियो नंग लाणा जियो जुग जुग जियो नंग लाणा पहले पूरे गाओं का विनास करूंगा फिर उस बालक पर विपत्ती बनकर तूट पडूंगा आज कंस के दर्वार में उत्सव मनाया जाएगा कंस के शत्रू की मृत्यू का उत्सव क्या हुआ मुझ पर विश्वास नहीं रहा क्या विश्वास तो आप पर अटूट है महराज पर अतीत में मिली असफलताओं की सूची लंबी है इसलिए जिसे आपने भीजा है उस आंधी के दूद पर विश्वास करना तनिक कथिन हो रहा है जिसे मैंने भेजा है उसके अतीत के बारे में जानकर असफलता का संधय भी मृत्यू का वरण कर लेता है कि कहीं त्रनावरत की शक्तियों से उसका सामना ना हो जाए त्रिनावरत? वही त्रनावरत जिसके आतंक से सदियों पहले महान रिशी तक घबरा गए थे और उन्होंने वर्षों की भीषण तपस्या की जिससे उसे एक विशेश संदूक में बंदी बना कर रखा जा सके आतंक के साक्षात रूप उस महान त्रणावर्थ को मैंने मुक्त कर दिया है और वो मुझे मेरे शत्रू की छाया से मुक्त करेगा मृत्यू प्रदान करेगा उस उस विश्णू अफ्तार को मृत्यू सुनो जैसे ही उस बालक की मृत्यू का समाचा अरप्राप्त हो तो तीन बार पीवर स्वर में देव की और वसुदेव के सामने घोशना करवाना आनंद और भी बड़ जाएगा नंद राज राणी भाबी बाहर का वातावरान बहुत बिगत्ता दिखर हो हैं मुझे तो कजू चिंता की बात ना लग रही पलभर को मुझे ऐसा लगो कि जैसे बैंकर रूप्त मेरे काना का जनम दिन है न तो सीव रवायू चला के प्रकृती बधाई दे रही है विनाश के संकेत दे रही है मैया ये साबधान होने का समय है मैं चलती हूं जशुदा कहीं पीछली बार की जैसे आंधी आ गई तो भीशन समस्या हो जाएगी है संक्री मौसी मेरे लल्ला का जनम दिन है इती सीखर क्यों जा रही हो अरे जानकी कस्तूरी तुम सब कहा चली भाबी जाने का मन तो मेरा भी ना है किन तु जाना पड़ेगो घर की कुंडी भी ना लगाई मैंने हाँ भाबी और मुझे भी देखना पड़ेगो को घर पे सब ठीक है की ना शमा करियो जी जी मैं चलती हूँ ये शोदा लगता है मैं द्वार और ज़रों के खुले ही छोड़ाई हूँ जाकर संभालती हूँ तुम चिंता मत करो मैं और बल्राम भोजन के समय से पहले ही आ जाएंगे सुलच्छना तू भी मेरे पापड बाहर चटाई पर सुखायते इदर उदर हो गए तो सारा स्रम वियर्थ हो जाएगो पर काना के जनम दिन का भोश तो खाने आजाना अरे कोई आए ना आए मैं तो आवस्याओंगी और सब से पहले बोशन मेरे थोड़ी ने जाने दूगी मैं हाँ ए सुधा मैं भी तानी गौसाला देखकर आतो बंजी चला जाने दो सब को लल्ला तेरे जनम दिन का उत्सम मनाने के लिए मैया और लल्ला हम दोनों ही पर्याप्त है बात तो सही कही मैया पर मुझे तो इस अंचाहे अतिति को भी संभालना है अन्न प्रासन से पहले भी जे ही हुआ था और आज भी अचानक प्रकरती देवी क्रोधित हो गई है नारायन चे उच्छफ के समय ही ही कोई नं कुई विग्न क्यू आजातो है मैं तो बस तेरा जनमदिन दिसेज बनाना चाहती हूँ लला मेरा बस चले तो सारे संसार को विवस कर दू कि ये दिन उच्च सब के जैसे मनाए पर मैं तो अपना जन दिन आपके साथ मना कर ही प्रसन हूँ मैया अच्छा जी, तो तू भी अपना जनम दिन केवल अपनी मईया के साथ मना की प्रसन्न है तो बता, पहले क्या करे? गीत गाए, किन रित्थे करे? बता? मैं संगीत बजाओं प्रभू अनंदारो है, आशेरा जनम दिन है काना जित्ता मन करें उत्ता उड़ ये असुर तो मेरी आशा से भी अधिक निकटा पहुचा है मैया के सामने इसका सामना कैसे करूँ? खिने के सामने करेंगरБ व् cerी मीव जिर बहुचा है क्या करेंगर Camb़ उना है क्या करेंगर कुचा है झाले है क्या करेंगर बहुचा है तो तू है वो बालक जिसके लिए महाराज कंस ने मुझे यहाँ भीजाए और तुम हो वो त्रिनावर्द जिसके काल ने स्वयम पुकार कर उसे यहाँ बुलाया है लगता है तुझे उड़ना बहुत प्रिये है चिंता मत कर बालक आज तेरे साथ तेरी मा को भी उड़ा कर ले जाऊंगा उचाई से गिर कर जब वो प्राण त्यागेगी देखने में बहुत आनंदा आएगा जिसकंसे तुमने ये अपशब्द मेरी महा के बारे में कहे है आज उसी कंसे तुम्हारे प्राणों का हरन करूँगा त्रेनावर ये मैया के सम्मान के लिए एक पुद्र का वचन है माराज कंस को वचन दिया है मैंने आज तुझे मुझसे कोई नहीं बचा सकता स्वैम विश्नू भी नहीं ये दुष्ट तो मेरी मैया को भी हानी पहुचाना चाता है मुझे शीखर ही कोई उपाय खोजना होगा ताकि मैया मेरे साथ खेलना छोड़कर भीतर चली जाए और मैं इसका सामना कर पाऊँ जेत्ता भारी कैसे होगा यह मैं ही धग गई चल लल्ला बैट के खेलते हैं हाँ बैचा अरे मैया तो यहीं बैठ गई अब क्या करूँ मैं मैया के सामने त्रिनावर्ट को नहीं आने दे सकता और ये भी मुझे छोड़कर भीतर नहीं जाएंगी वाईू तीवर हो रही है लल्ला भीतर चले एक उपाई है बहन योग माया सहायता करो ना जर सोदा आने दो उने इसके जनम दिन का असरवार देने आई है ना बहन मैया को शीखरी ही बीतर ले जाओ और हाँ इन्हें अपनी माया के प्रभाव में रखना ताकि ये कुछ समय तक मुझे भूली रहे और मैं इस राक्षस से युद्ध कर सकूँ आपकी सीख बहुत काम आई मेरे जैसा आपने बताया था ना वैसी मालिश करती हो इसकी मैं तो बता नहीं भूल गई काना नाम है इसका वैसे तो क्रिस्ट नाम रखो है पर आप भी तर आया ना धन्यवाद बेहन बस अब मैया को तब तक बाहर मत आने देना जब तक मैं अपना कारे समापना कर लूँ अबाओ रेना वर अबाओ रेना वर मेरी परिक्तमा करने आये हूँ क्या त्रेनावर नहीं तेरा काल बन कर आया हूँ तो ये सत्य है कि तू विष्णु का ही अवतार है अब तो और भी आनन्द आएगा इस युद्ध में तेरी हत्या करके कंस के दर्वार में आज के युक का सबसे महान राक्षस बन जाऊँगा मैं जिस कार्य को उतना भी करने में अक्षम सिद्ध हुई वो कार्य ये करके दिखाएगा महान राक्षस योद्धा त्रणा वर्त त्रणा वर्त देखना ऐसे दबोच लेगा त्रणा वर्तुस बालक को अपनी मुठी में बहुत खिल खिला रहा था ना अब मुस्कुरा कर दिखाएगा जब तुझे महाराज कंस के सामने आकाश में ले जाकर गुमी पर फिकूंगा तब कैसे मुस्कुराएगा विश्णू अव्तार आज द्रणा वर्तुस तुष्ट बालक को मेरे सामने लेकर आएगा और तब तब उत्सो मनाईएगा महाराज आने वाले सुक की कलपना करके प्रसन्न नहीं हुआ जाता भाग्यों को बूरी द्रिष्टी लग जाती है मुझे पुरा विश्वास है कित रिनावरत अपना दायत्वा अवश्य पूरा करेगा पर कार्ये पूरा होने के बाद उसकी घोशना करना बुद्धी मानी मानी जाती है महाराज कुछ अग्री वोडने लगी हो चुई मुईसी प्राप्ती के मुख में उसकी जीव अपना स्तित्व खोजना चाहती है उसे सीमा में रखो आप तो कचुखा ही ना रहें ता देख तो लो चक्कर बताओ कैसा लग रहो है मैं आपके लिए छाच लेकर आती हूँ चसदा छाच के स्तान पर मीठी लस्सी मिलेगी आप यहीं रुको मैं काना को बाहर ही छोड़ाई हूँ ना जानवे ऐसा क्यो लगो मेरे लल्ला संकट में है मा की ममता को कौन सी माया बांध पाई है आज तक भड़ा काना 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 अदभूत है अपने संतान के लिए इस मा की ममता अपनी सुरक्षा का ध्यान तक हुए है परन्तों अपने पुत्र की रक्षा के लिए इस महा भयांकर छांजवाद से लन्ने चली गए है पादा तुझे क्या लगता है मैं तुझे ब्रह्मन के लिए ले जा रहा हूं रुक! तुझे और उपर ले जाता हूं तभी तुझे उचाई से गिरने के भैका अनुभब होगा पोलावन भी! कादा मैं कोई खेल नहीं खेल रहा हूं बालक तेरे प्राण संकट में है जब तुझे इतनी उचाई से नीचे फिकूंगा तो तेरा तन इतने भागों में बढ़ जाएगा कि समस्त गोकुलवासी भी तेरे तन को समेट नहीं पाएंगे और मतुरा में माराज कंस रसन होकर नृत्त कर उठेंगे तब तो यहां जो हो रहा है कंस मामा को दिखाना जाहिए मुझे वो देखो वो रहा त्रणा वर्त उस बालक के साथ वाह त्रणा वर्त वाह इसे एक्षण की प्रतिक्षा थी मुझे मैं प्रभू की सायता के लिए जाओ या नहीं इस राक्षस के दंब को शीगर ही तोड़कर मुझे मया के पास लोटना होगा इसे मेरी मुस्कुराहत से चिड है तो अब यही बनेगी मेरा अस्त्र इन्हें तो मेरी सायता के आवश्यक्ता ही नहीं है यदि होगी तो यह सदेव की थरा मेरा स्मरण अवश्य करेंगे तब तक उच्छित शर्ण की तर्दिक्ष्या करने होगी मुझे ऐसी भीसन आंधी आज तक गोकुल में आई मुझे लल्ला और और यासोधा को संभालनो होगो कई वो बहबीत न हो जाए बोला भाजी, मन्जी यासोधा मुझे वे Your यासोधा म्यासोधा मुझे भैख को मोगो यासोधा वोला भाज्टेवला यासोधा यासोधा तर्दा पहला पहला पांची आड़ पांची उतो और वोला, बोला उटो तो बोला ठीक तो हो ना काना कहा है नंदा जी, आंदी में काना की रख्षकन्नका प्रयास किया था आमने प्रयास किया था? इसका क्या आर्थ है? रानी भाबी, हमने देखों कि बहुत थी ब्रांदी आ रहे थी हम काना को बचाने के भागे भी परन्तु हमारे पहुशने से पहले ही हमें भयाने काधी ने घेर लियो और हमें उचा कर यहां पटक दियो ना जी आंदे कितनी भी भयानक क्यों न हो मेरे कानों को कछो हानी न पहुचा सकती आंदी कितनी भी भयानक क्यों ना, मेरे कानों को कच्छो हानी ना पहुंचा सकती。 मेरा रह्ने कहे रहो एक काना ठीक ही होगो. किद्दु है कहाँ? काना हो! या सुधा, कच्छुल बहुँंडों काना को! काना हो! चलो, भूदो काना को! काना हो! बड़ी शीगर्ता है तुझे यमलोक में जाने की तभी तो मेरी पास में जकड़ा हुआ भी मुस्कुरा रहा है तनिक ठहर और अधिक उचाई पर ले जाकर फिकूँगा तुझे तेरी सारी मुस्कुराहट विलीन हो जाएगी चलो द्रिनवर अब मैं भी देखता हूँ तुम कितना उपर उठा पाते हो मुझे क्या हुआ तुम तो और उचाई पर ले जाने वाले थे मुझे ए जाना पहार कैसे आ गया इसमें अभी से खबरा आ गए त्रेनावर्थ, अभी तो मैंने तुम पर अपने भार का मात्र एक छोटा सा अंश डाला है ये बच्चा तो किसी विशाल पर्वत की तरह बारी हो गया है त्रेनावर्थ, ठेक दो उसे काना, काना, काना हमारे काना को कुछ ना हो सकता, मो ठीक होगा न जे कहा गया, काना इतनी शीगर पराजय स्विकार कर ली बस बहुत हुई तेरी माया अब समय आ गया है तुझे यहीं से नीचे फेकूंगा सत्य कहा त्रेनावर्थ, समय आ गया है चोड मुझे, चोड अवश्य छोड़ूंगा, जब तुम्हारे प्रान इस तन के बंधन से छोड जाएंगे तब क्वोड़ूडूड़ूड़ूड़ूड़ूद्श मुझे, चोड़ूड फेकूड़ू। ताना! तुम चिंता ना करो इसुदा, मिल जाएगो अंबारा कादा तुम रुकर परतिक्सा करो, मैं स्वाहिम दून कर लाहूगो लाला को ना, रुकर परतिक्सा ना होगी मुझसे मैंने यकेला छोड़ा तो हुछे मैंने चलूंगे आपके साथ, चलू काना! नए, तुनावार्थ! लना! काना! चोड़ दीजिये, मुझे, चोड़ दीजिये! काना! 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 चोड़ दीजिये! काना! काना! काना!! काना! स्वामी, संभालिए अपने आपको आप ठीक तो है न? नाना! नाना! कुछ पल पहले ये मुस्कराहट मेरे लिए क्रोध का कारण थी किन्तु अब इससे अधिक सुन्दर इससे अधिक दिव्य और कुछ नहीं हो सकता उस समय तुम असूर्त रणावत हैं और अब मेरे भक्त सहस्त्राक्षा जो इस जन्म में हुआ वो तुम्हारे पिछले जन्म के सुकर्मों और कुकर्मों का फल्थ हल्थ हल्थ हैं मैं कुछ समझा नहीं प्रभू पिछले जन्म में तुम पांडू नरेश राजा सहस्त्राक्ष थी तुमने मेरी बहुत भक्ति की थी पर एक भूल ने तुम्हें असूर के रूप में जन्म लेने पर विवश्च कर दी रहा कैसी भूल प्रभू एक बार तुम्हारी सेविकाएं तुम्हें नदी में स्नान करवा रही थी तुम्हानन में इतने मगन हो गए थे कि वहां से यात्रा करते मारिशी दुर्वासा का अभिवादन तक न किया तुम्हारा इसी राक्षशी विवार के कारण तुम्हारा इस रण भंगूर शरीर्व उसी शर में भंग हो जाएगा मिर्ति के बाद एक राक्षश को रूप में फिर से जम लोगे तुम्हें ये मेरा शाब है तुम्हें दया महरेशी दया मुझा एहंकारी पर दया कीजिए मुझा ज्यानी को किशमा कीजिए मैं जानता हूं मुझसे बहुत बड़ी भूलोई है किन्तु क्या मेरी एक भूल मेरे जीवन भर की तपस्या और भक्ति को व्यर्थ कर देगी मुझे क्शमा कर दीजिए नहीं व्यक्ति को अपने कुकर्मों के साथ साथ सुकर्म का भी फल अवश्य प्राप्त होता है कुकर्म का परिणाम तुम जान चुके हो सुकर्म के फल सरूप तुम्हे वो प्राप्त होगा जिसकी अभीलाशा बड़े बड़े संत महात्मा किया करते है तुम्हें मुक्ति मिलेगी स्वयम तुम्हारे आराध्य प्रुभु श्री नारायन के हाथ हो पर्मात्मा के द्वारा मरण होने के कारण भोक्ष प्राप्त होगा तुम्हें महारिशी दुर्वासा ने तुम्हें आश्वासन दिया था सास्त्राक्ष इसलिए मैं तुम्हें मुक्ष प्रदान करता हूँ मैं तुम्हें मुक्ष प्रदान करता हूँ करता है तुम्हें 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 विफएल से तुम्हें जहां एंटो नला दो आना अ पिट्काहना दो आना जहां जलादी clerk दो आना जहां जलादीक मे यहांब महिया बन जाओंगा सहायता सहायता चाहिए मुझे मिल गया संकीत चिंता मत करो भया अब ये बहन सब संभाल लेगी को कना कना वाना? वाना? मेरा काना? मेरा लल्ला? मेरा काना? तु ठीक न है ना? कच्छु हुआ तो ना तुझे? कच्छु न हुआ लल्ला को ठीक है? सब कुछ ठीक है? कहा चला गया थकती बईयों को जोड़के? बोल, हाँ? बाई, आपका बहुत बहुत धन्नेवाद आपने मेरे लल्ला को बचा लियो बहुत बहुत अपकार आपका पर आप यहाँ? जब तुम कानाा को ढूनने निकले थी तो मैं भी पीछे-पीछे निकल गए थी इसे ढूनने जेनटखट यहाँ मिलो और मुझे किन्तों यहाँ कैसे? यह सुजा, जी प्रस्न उत्तर का समय ना है चलो, घर चलते ठकान, भूक, न जाने क्या-क्या सेरो होगो यह नन्ना साललला जाओ, जाओ, घर जाओ इसे और तुम सब को विसराम करने की आओ सकता है भूटना कागासर, शुक्तासर आप्दरना अरत अब बस भी कीजिए अब आले अपने आपको पीछे, तुना सा जल पीछे उतना कागास है तरना वरत अभी को क्या होगी है तुम्ही साहस छोड़ दोगी तुम महाराज को कौन संभालेगा चिंता मत करो महाराज को धक्का लगाए तुम चलो मेरे साथ नहीं, मैं महाराज को जोड़के नहीं जाओंगी महाराज, स्वामी आओ नहीं, स्वामी होश में आईए अस्तिन मैंने कहा ना चलो नहीं, मैं स्वामी को जोड़के कहीं नहीं जाओंगी नहीं, जोड़ो मुझे चलो जड़ो मुझे नजाने क्या-क्या उड़ गयो हानी धीरे-धीरे पता चलेगी केतो केतो घर भी उजड़ गय मेरे घर का तो पूरा दर्वाजा ही तूड़ गयो ना इस हीरे से जोड़ना पड़े को आप चिंतित मत हो मैया अब सब ठीक है तेरा लला केला थाया इत्ति विदास का सामना केले क्यों है इसने जे कित्ता मेभीत हो गया हो को इसे सब देखे मुझे किसी असुर से भै नहीं लगता मैया मेरा भै तो बस यही है कि आप भै भीत ना हो जाओ और विचलित होकर कोई निर्ने ना ले लो मेरे कारण हुआ है जे सब मैंने अकेला छोड़ दिया था इसे आप ले लो जी से मैं इसके बईया केलाने के लायक ही ना हूँ यह सुधा चे क्या कह रही है तो ऐसा कछो ना है चे हो गो सो हो गो जाना तो उस बात को ना बूल तो ही है मुझसे कौन सी मा अपने लल्ला को ऐसी चक्रवात में अकेला छोड़कर बीतर चली जाती है उस दिन सुमती और संकरी मौसी उजवल को भूल कर चली गई थी कितना क्रोदित हुई में उन पर और आज में अपने ही लल्ला यह सुधा तो मैं पतो है कि भूल को भूल क्यों कहा जातो है क्योंकि उसे सीगर ही भूला देना चाहिए और वैसे भी नारायन की कृपा से हमारा काना लकुल ठीक है काचो ना हुआ उसे हो तो सकता था नाची जब जब कोई सूब आफसर आतो है तब तब कोई न कोई संकर्ट आई जातो है अचित कह रहे थे हम हमें भवे उत्सब करनों ही ना चाहिए इसी कारण से मेरे लल्ला को दृष्टी लग जाती है सच्ची बात तो जे है कि मेरी बुद्धि ब्राष्ट हो गई थी जो मैं हट करती थी पर अब ना आज के बाद इस भवन में कोई बड़ा उत्सब ना होगो कोई आवंत्रन न जाएगा कोई गी के दिये न जलेंगे और कोई मिठाईया न बटेंगी अपने लल्ला की रक्सा के लिए अपनी प्रसन्यता पर पहरा बिठा लूँगी मैं तुम्हें जो ठीक लगे तुम करो पर अभी सांत हो जाओ कैसे नंद जी कैसे सांत हो जाओ आज ऐसे लगो जैसे कोई बहुत बड़ी विपता मेरे काना के पीछे पढ़गा है मुझे अपने लल्ला की रक्सा के लिए और सतर्क रहनों चाहिए और मैं उनकी भूल पे भूल किये जा रहे हूं क्याना बाबा अब सत्य आपको पता चल गया है अब आपको ही मैया को शांत करने के लिए कुछ करना होगा मा की मनता के आगे मैं भी विवस हूँ इस बार तो आपको ही मेरी साहता करनी होगी आप सही कह रहे हैं बाबा पर मैं करूँ क्या तुम सब क्या देख रही हो हां कोई उत्साद ना हो रहा है इस मैया को अपने लल्ला का ध्यान रचना आता ही ना है काना की मैया कहलाने के योगी ही ना हो मैं मैया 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 सीक जीवन ग्रंत जिसकी क्या कई तुने फिर से बोल मैया अनंत उसकी माता ओ माता तुही सारे जग के है विधाता क्रेम है तेरा ऐसा निराला विवश हो कर आए जग पाला या शो मती मैया के नंद लाला या शो मती मैया के नंद लाला या शो मती मैया के नंद लाला क्या ख़ो तुने? सुनो ना तुम सब ने? इसने पहली बार मुझे महिया कह के पुकारू है सुलचना जान की कस्थुरी सुना ना? हाँ दुन्ध जी सुना ना आपने? इसने पहली बार में महिया कहू सुनो यह सुथ। पर आज तुम भी सुन लिए। आज के बाद यह संदे कभी मत करना के तुम लल्ला की महिया कहलने की योग गयना जिस सब को सुनने के लिए इत्ती तपस्या इत्ता पूजा पाठ इत्ते जतन किये हमने उस सब को सुनकर इरा रिदे फूले ना समारो है। मन कर रहे कि मुझे सब हो, ना उस सब ना होगो। आज मेरे लल्ला ने मुझे पहली बार महिया कहके पुकारो है। इस कार्थ तो जेही है ना कि मुझे इसकी महिया बनने का करतव्य और अच्छे से निभानो है। आज जो विनास हुओ है ना उसके पीछे कोई बहुत बड़ा कारण है। वो क्या है कौन है वो सब मैं ना जानती। कि दो इतना आवत से जानती हूँ कि मेरा लला संकट मैं है। और इसी लिए मैंने एक निर्नेलियो है। कैसा निर्नेयो सुधा। यही कि अपसे मै काना को घर के भीतर ही रखूँगी। हाँ जिया। यह सुधा। काना कि सुरक्षा के लिए यह सब करने के कोई आवसकता ना है। आवसकता है नंद जी। बस यही भैठा मुझे। कि आप विजलित होकर आतुरता में कोई निर्ने ना ले ले। यह सुधा। यदि लल्ला बाहर ना जायेगो तो संसार के बारे में कैसे सीखेगो। कैसे पता चलेगो उसे। आप बता देना। कि तु आज के बाद मेरा लल्ला नंद भवन के दहरी के बाहर पाउना रखेगो। इतना कड़ा नेने मत लो मैया। आज से हर समय मेरी आखों के सामने रहेगो मेरा काना। सोते जाकते इस पर तृष्टी रखूंगी मैं। जो भी आवस्यक होगो मैं सिखाऊंगी इसे। प्रापती रही। यही सिखाया था मैंने तुम्हें। कहा था ना मैंने तुम्हें। क्यों पर नियंतरन रखो। धान रखो उनका। हैका बहुत बड़ा असर पड़ता है उन पे। शीग रही पराजय को अपने मन में बिठा लेते हैं वो। परिस्थिति यदि उनके पक्ष में रही तो उनसे बड़ा सीह उस वन में कोई और नहीं। और यदि विपक्ष को सफलता मिलने लगे तो निडर सीह को गीदर बनते वक्त नहीं लगता। देखो उनकी दशा, क्या इसी दिन के लिए तुम्हें सब कुछ सिखाया था मैंने? हाँ, क्या करना है, कैसे सुझाव देने है, क्या मंत्रणा करनी है, सब समधाया था मैंने तुम्हें। पर तुम, तुम असफल रही। देखो उन्हें, कैसे पराजित जुवारी की तरह अपना सारा साहस गवाकर, शीज जुकाकर नीचे बैठते हैं वो। जानती थी मैं, कि दुसरी पत्नी बनूंगी, लेकिन फिर भी उनसे विवाक किया मैंने। पता है क्यूँ। क्यूँ कि महरानी बनना था मुझे। जीवन का सुख चाहिए था मुझे। सत्ता की शक्ति चाहिए थी। पर अब उसमिश्नों अफ्थार के कारण लगता है कि हम दोनों शिग्रही विद्वा बन जाई है। सुनो जी, मेरे एक बिंती है आपसे, मना मती करना आप। जो कर रही हूँ, वो करने दो। बस आप आग्या दे दो। मैया ने नेर्ने ले लिया है। जो तुम्हे उचित लगे, तुम कर वे यह सुथ। महराज कंज के मृत्यों के बाद, उनके सहयोगी, मंत्री, सेनापती, हम दोनों के साथ क्या करेंगे? नोच कर खा जाएंगे वो हम दोनों को, और यह सब होगा तुम्हारे कारण अस्ती। शमा कुझ एक शमा कर दो, राप्ती। शमा काईरो की लग्जा होती है अस्ती। मुझे चाहिए शाहस का शस्त्र और कुटिलता के अस्त्र। जानती हो, मैं महाराज को क्यों नहीं संभालती। क्योंकि मुझे भय लगता है। महाराज से नहीं, अपने क्रोध से। क्योंकि बात अगर आगे बढ़ गई, तो तलवारे मयान से बाहर निकलाएगी। या तो महाराज के मृत्ति होगी या तो मेरी। कुझ एक शमा कर दो प्राप्ती। पताओ मैं क्या करूँ। तुम बस मॉन धारन करो, मॉन। अब कुछ कहना नहीं, करना पड़ेगा। महाराज कंस के आत्म विश्वास को फिर से जगाना होगा। उन्हें ये विश्वास दिलाना होगा, कि वो मतुरा नरेश कंस है। और वो कुछ भी कर सकते हैं। कुछ भी। कुछ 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 वही है क्रिश्ण कितने वर्ष बीद गए तुम्हारी प्रतीक्षा में हर सुभा लगता था कि तुम आज मिलोगे पर तुम कभी नहीं आए आज फेरा शाबांधी है तोड मत देना क्रिश्ण वर्षों से तुम्हारे लिए योजना बना कर रखी है मैंने आज उसे पूरा अवश्य करूंगी मैं अपने वर्षों की प्रतीक्षा का अंत करूंगी आज आओ क्रिश्ण ये हाथ तुम तक पहुँचने के लिए तड़प रहे हैं बाहर आओ आओ क्रिश्ण आओ आज भी निराश कर दिया कब आएगा वो दिन जब तुम मेरी पहुँच में होगे कब सारा संसार आपके दर्सन करके अपना दिन आरम करतो है पर छमा करियो सूर्यदेव इस मैया के मन को तो सांती केवल अपने लल्ला के मुख के दर्सन करके मिलती ये तुलसी मैया आप तो इस मैया के दुवधा अवस्य समझोगे आपको तो पतो है न नित्त के जैसे आज भी काना बाहर जाने के लिए हट करेगो या फर किसी ना किसी प्रकार से मुझे मनाने का प्रयास करेगो इसलिए इतनी सक्ती दो मुझे कि मैं उसकी मनूहर बातों की फेर में ना हूँ और आज फिर से उसे मना कर पाऊं अब करेगी जसोदा अपने कानहा के मुख के दर्सन और फिर खोलेगी अपनी आखे होर हो गई कानहा चादर से बाहर निकल और अपनी प्यारी प्यारी मुश्कुराहट दिखा दे अपनी मुईया को मेरा मुँद एके चिलाए क्यों नहीं वो वो तुम इतने भयानक लग रही हो क्या मैं ना आज तो तुम प्रती दिन के अपेकसा अथिक सुन्दर लग रही हो लग रहो है मानो भूर की किर्णे सूर्यदेव से नहीं तुम से फोट रही हूँ जूटी प्रसंसा मती करो आप और ये बताओ मेरे लल्ला के बिछोने पर आप क्या कर रहे हो अरे तुम्हारे लल्ला नहीं गई थी उसके बिछोने पर सोने के लिए तागे तुम्हारे साथ सो सके अब जाकर उसकी सैतानी समझ में आई मुझे बचे सैतानी अच्छी लग रही हो मुझे मैं तो केवल इतना जानती हूं कि हमारा नन्ना सा पुत्र अब नन्ना नेरा चार वर्ष का बालक बन चुका है चार वर्ष का होगा हो है फिर भी अपनी मैया के साथ प्रते दिन ऐसी सैतानी कतो है आपका लल्ला मेरा लल्ला? और नहीं तो क्या? अब क्या मुझे ताकते रहोगे? क्यों से डूंडोगे भी? जे मिलेगो तो मुझे ही इतने वर्षों में ना इसके सारे छुपने के स्थान पता है मुझे आना! कहा छुपको है जे आज? मिल क्यों ना रहू? नन्ना? सुबह सुबह मैया के चड़नों में फूल चड़ाने का अनन्दी को चौर है उससे पता था उसकी मैया यहां ढूनेगी देखो जी कितना प्यारा है मेरा लल्ला? मेरा लल्ला? और ने तो क्या? अच्छा बलब सहतानी करे तो लल्ला मेरा और प्यार उमड़े तो लल्ला तुम्हारा वाह आपसे तो बाते करा लो बस उसे ढूनने का दाय तो मेरा और आप इससे अच्छा सांगी से बैठ जाओ ठीक है तो मैं बैठ जाता हूँ आप सची मैं बैठ गए? ठीक है मैं काना को स्वय मी ढूनोंगी लल्ला ये बाबा ने अच्छो करो अब होगी मेरी योर्ना पुरी तरह से सफल जे बाहर को है क्या? नाना उसने आज तक बाहर के दिसा में पाओं भी न धरो है तो आज क्यों जाएगो मला? अरचे कहो कहा है? वो क्या है? ये अंग वस्त्र है हमारे पुत्र के लिए आपके लल्ला का अंग वस्त्र क्रिष्ण, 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 क पॉला, बोबिंदा, एदो मोधरा यह मैंने बनाये, अपने नक्षच कृष्णी के लिए अर यह उसे ठीक से आएगा, वो कैसा दिखता है, लंबाई कितनी है, यह तुम्हें कैसे पता मुझे पता है स्वामी, मेरे मश्टिष के पतल पर उसकी चवी अंकित है अपने रिदे में मैंने उसे बड़ा होते हुए देखा है तब तुम मुझे भी बताओ देवकी, कैसा है वो, कितना नटखट है वो देवकी अब तेरी जिस सतानी ना चलेगी, समझो, स्नान ध्यान करनो है कि ना बताओ ना देवकी, कैसा दिखता है हमारा पुत्र अलग ही आभा, तिव्र प्रभा है, सूर्य से दम के ऐसी तवचा है मुक सावला है उसका, इतना सलोना, कि कोई भी देखे तुमन आनन से भढ़ जाए मैया जल इतना ठंडों क्यों होतो है ताकि मेरे लल्ला को स्नान करने में आनन दाए केश खोंगराले, इतने घन है, जैसे सावन की काली घटा है आखों में तेज है इतना प्रबन, जैसे खिल गए हो तो कमल और बाते, जो दिखता है, वो क्या है, क्यू है? कैसे? चाहे कि शन भर में सब जान जाए जिग्यासा इतनी कि चकित कर जाए उसके प्रशनों में चकत भर का कोर तो सबाए माया, गोल क्यों होती है? क्यूंकि सूर्य देव रत पर चड़कर ब्रहमन के लिए निकलते है पर सूर्य देव ब्रहमन पे क्यों निकलते है? सारे प्राणियों को प्रकास देने के लिए सूर्य देव का प्रकास पीले रंक क्यों होतो है? क्यूंकि मेरे लल्ला की धोती पीले रंक की है अच्छा माया, सूर्य देव गोल क्यों होते है? क्यूंकि मेरे लल्ला की बाते गोल गोल है वी, सिधा रहे पर माया मैंने वस्तो और आभूसन के साथ यही तु रखा था कहा गयो कितना अच्छा होता यदि ये वायों उसे उड़ा कर एरे कृष्ण तक ले जाती चे यहां रखा था मैंने चे इत्ती सुन्दर कलाकारी उसपर मेरी दृष्टी क्यों ना पड़ी इससे पहन के तो तु और भी सुन्दर लगेंगो लला आजा अब और प्रसना स्थिर रहे और मुझे ये पहनाने दे पीली पोशाक में जब वो मोर मुकट पहन कर तयार होता है तो चल अब खड़े हो के दिखां मेरा काना कैसा लग रहे है तो तो क्या देवकी कैसा लगता है कृष्णी जब मोर मुकट के साथ सजधज कर तयार होता है बिलकुँ श्री नारायन जैसे बिलकुँ श्री नारायन जैसे मन मुहना क्रिष्ण काना मन मुहना क्रिष्ण काना अदभध अनूपम मधुर्मनूरम सारे जग से निराला मन मुहना मेरा काना मन मुहना मेर काना नैन खुले जो उच्वल के रड़े इस जग में भर जाओने अधर हिले तो बादल बादल ज्यान की वर्षा लाए चर्ण करे परशद राजो का मन उश्प खिल जाए लेखाओं में हाथ की मानों तीनों लोक समाए जितना सरल है उतना ही छलिया ये गो कुल का ग्वाला मैं मोहना इस्टा माना इस्टा माना इस्टा माना लेखाओं माना इस्टा माना इस्टा स्रीक्रशना गोंदा अरे पुनारी सिर्शना, सिर्शना, सिर्शना स्रीन जनारी सिर्शना कर दो कर दो दो कर दो कर दो दो कि तुमने मुझे भी एक नहीं आशा दे दी जब तक प्रभू है आशा है आशा है कि एक दिन आएगा जब हमारा पुत्र कारगार के समान इस कक्ष से मुक्त करके हमें बाहर ले जाएगा जब कंस के अत्यचारों का अंत करेगा वो महाराज कंस पधार रहे हैं जैजेकार अरंभ करें महान समराट मतुरा नरेश महाराज कंस की महाराज कंस की महाराज कंस की जे महाराज कंस्की जे महाराज कंस्की जे अस्ती सभी सभासद उपस्ति था यहां जी महाराजी तो क्या सूचना है मासिक कर इकठा करवाकर राज किये कोशागार में जमा करवा दिया गया है महाराणी लगता है हमें शिगर ही अतिरिक्त कोशागार की विवस्था करनी पड़ेगी नए अस्त्रशस्त्र भी आ चुके हैं महाराणी पहले से कहीं अधिक तीवरे धारवाले और कहीं अधिक शक्तिशाली हमारे सबसे अच्छे योध्धाओं ने स्वैम परखा है उन्हें क्या हुआ आकलासुर तुम्हारे पास राज्य को देने के लिए कोई सूचना नहीं है सूचना तो अवश्य है महारानी पर पहले महाराज के बारे में सूचना जानना चाहता हूँ मैं पर पहले में सूचना जानना चाहता हूँ मैं मुझे पतो है मेरे पीछे कौन है माईया माईया आपको हर बार कैसे बता चल जाता है माईया, आपकी आखें चारों और देख सकती है क्या। छुपा के प्रभू। बता, क्या चाहिए तुझे। लड्डू चाहिए। तो, पेड़े चाहिए। तब तो पक्का माखन चाहिए ओगो तुझे। अब तो फिर तुझे बता दे काना, क्या चाहिए मेरे लल्ला को। मुझे कच्चु चाहिए नहीं माया, मैं तो कच्चु देने आया था। अच्छा, तुदे फिर। आथ आगे बढ़ाओ। यह आपकी लिप बनाई हो है मैंने। सच्ची, काना, जो तुने बनाई है, तो बान पे तुई, बान पाए को। लाव। सच्ची, काना, जो तुने बनाई है। सच्ची, काना, जो तुने बनाई है। वाद कठिन है। तो क्या होगो। काना की हर कठिनाई को सरल बनाने के लिए उसकी मईया है ना। मैं बानती हूँ। बन क्यों। मैं फूरे ते अच्छी क्यों होते हैं। क्योंकि वो तेरे जैसे सुन्दर-सुन्दर होते है। परे फूल आते का से हैं। बदो से। सारे फूल बदो से आते हैं। हाँ लला। मैया, पर होते तो सुभी हरे रंग के होते हैं। तो फिर फूलों में भेंबे रंग का से आ जाते हैं। बताओ ना मैया। बहुत प्रस्न पूछन लगो है तु। मुझे कारे करने दे। मैया, बस से कंतिन प्रिश्न पूछूू। पूछ। आज ही पूछेगो ना लला। कि सदानन जी को बुलवा के मुखर निकलवाओं। मैया, मैं पूछ रहा था कि मैं आज बाहर जा सकते हूं। सवेरे से मुझे इसी लिए फूल दे रहो है न। कि मैया प्रसंद हो के हाँ बोल दे। अपने हाँ कैदी। ना कहिए का ना। कड़ी ना। सुन भी ले और मस्तिस्ख में डाल भी ले। पर तुझे बाहर जानो ही क्यों है। अपने मित्रों के साथ खेलने है मैया। तो खेल तो तु यहां भी सकतो है। अपने मित्रों को फरसे यहां बुला ले। सची मिया बुला लू। गोकुल के राजकुमार के महिया हूँ, जोट क्यों बोलूंगे। मैं तो जे भी सोच रही थी लणा, कि अपने राजकुमार के मित्रों के लिए कछो विसेश बना लूँ। अब बात अच्छी हो महिया, अभी बुला दू हूँ। चा, समाल के। आया, आया, आया वो! कि अपने राजकुमार के मित्का भी बूलूंगे